तक वीडियो वंम आपको पताने जानारों कि क्यासे आप अपने IQZ-500 में डबल टैप टू टो टॉर्ण आफ सेटिंग को आपना यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह डबल टैप टूर्ण आफ सेटिंग जो कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डिटीएल में जा स्मार्ट मोशन के सामने और बटन के घरा हैा तो यह बटन आप है तो आपको आप ब्लू 5 बूलर में हो जाएगा इस一次 आपको दिक दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि यह सेटिंग आपकी सिर्फ दो ही जगे पे काम करेगी एक तो आपके mobile phone की home screen की किसी भी पेज पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं और दूसरा आपके mobile phone की lock screen लॉक स्क्रीन कौन सी यह वाली लॉक स्क्रीन ठीक है एक तो home screen और एक लॉक स्क्रीन इन दो जगे पे ही setting काम करेगी काम कैसे करना है देखे आपको ने खाली जगे पर डबल टैप करना है ऐसे तो इससे क्या होगा screen off हो जाती है ठीक है तो यह double tap to turn off setting जो नहीं इस तरीक से का करती है आपके mobile phone में अब मैं आपको यह भी बतायता हूं कि कैसे आप इस setting को अपने mobile phone में shortcut तरीकी से आप कैसे ढूंड सकते है इसके लिए आपको करना क्या होगा है इसे आपको फिर से open करना है इस स्टार्टिंग से तो setting पेज को open करेंगे तो setting पेज में सब सर्च आइकन का option select करना है और यहां पर आपको सर्च बार में setting का name आपको टाइप करना है तो आपको नीचे की सेड़ी option शो हो जाएगा इससे आपको select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने क आपके mobile phone में